हेलो फ्रेंड्स, मैं Rijusahai और वेलकम करता हूं आप लोगों को मेरा चैनल Maidul's Gardening Techniques में। तो फ्रेंड्स ये आप देखिए, ये blackberry है, ये देखिए ये blackberry का प्लांट है और इसी प्लांट को आज मैं कटिंग से ग्रो करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो वीडियो जो है लास्ट तक देखिएगा। तो blackberry की कटिंग मैंने पहले कभी नहीं की है, तो ये मेरा पहले वीडियो है blackberry plant के ऊपर। तो आप प्लांट की फ्रूट देख सकते हो, ये blackberry है, ये कुछ दिन में खाने के लायक हो जाएगा और जब ये खाने के लायक होता है तो इस तरह का ब्लैक बन जाता है। ये आप देखिए, ये इस तरह का ब्लैक बन जाता है। ये इसे हम अभी खा सकते हैं। तो ये blackberry है, इसे हम अभी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है। तो इसी प्लांट की आज मैं कटिंग करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो वीडियो जो है फ्रेंड्स ये आप देख, देख सकते हो, ये ब्रांच मैं कटिंग के लिए ले, ले रहा हूँ।
तो वो लास्ट तक देखिएगा।
बहुत ही छोटा साइज का ब्रांच है।
तो फ्रेंड्स
तो ये ब्रांच आप देखिए, इसी को आज मैं कटिंग से ग्रो करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ब्रांच आप देखिए, यहाँ से जो है बड निकलने ही वाला है। तो इस तरह का ब्रांच हमें कटिंग के लिए लेना चाहिए और इससे ज़्यादा लंबा नहीं लेना चाहिए। तो ये blackberry, इसके लिए मैं ये सॉइल ले रहा हूँ।
की कटिंग है।
ये आप देखिए, इसमें 50% धान के छिलके हैं और 50% कोकोपीट है और कुछ नहीं है। आप देखिए 50% धान के छिलके हैं और 50% कोकोपीट है और कुछ नहीं है। तो इसी सॉइल में मैं आप लोगों को लगा के दिखाऊंगा। तो इसको लगाने के लिए मैं कुछ भी यूज़ नहीं करूंगा, सिर्फ और सिर्फ इस, इस कटिंग को मैं यहाँ से ऐसे, यहाँ पर ऐसे बस लगा दूंगा, बस इस तरह से, और मैं कुछ नहीं करूंगा। और उसके बाद मैं इस पर पानी दे दूंगा। तो फ्रेंड्स ये आप देखिए, जैसे ही मैंने पानी दिया तो तुरंत पानी जो है वो नीचे से निकल गया। तो इसी तरह की जो सॉइल है इसमें हम कटिंग को बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। तो अब हम इस पर जो पॉलीथीन है उससे ढक देंगे ताकि बाहर का जो हवा है वो अंदर ना जा सके। तो ये मैंने पॉलीथीन से इसको ढक दिया है, ये आप देखिए। अब मैं इसको छांव में रखूंगा और कुछ ही दिन में ये बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो हो जाएगा। तो इसी तरह से आप जो blackberry है उसकी कटिंग ग्रो कर सकते हो और जब ये सक्सेस हो जाएगा तो इसके सक्सेस रिजल्ट जो है वो मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा। तो फ्रेंड्स तब तक के लिए थैंक यू। अभी मैं आप लोगों को एक और चीज़ दिखाता हूँ। ये आप देखिए, ये अमरा का प्लांट है, चाइनीज अमरा का प्लांट है। इसका फ्रूट आप देखिए कितना बड़ा हो गया है। ये आप देखिए, काफ़ी सारे जो है इसमें फ्रूट जो है वो लगा हुआ है। तो ये आप देखिए, ये देखिए काफ़ी सारे फ्रूट इसमें लगा हुआ है, ये देखिए। तो ये बहुत ही अच्छी वैरायटी है, इसको आप चाहो तो छत पे लगा सकते हो। ये हर सीजन में फल देता है, ये ऑल टाइम होता है। काफ़ी सारे फ्रूट इसमें लगा हुआ होता है। ये आप देखिए, पूरा जो प्लांट है फलों से भरा हुआ है। ये आप देखिए, पूरा का पूरा प्लांट जो है फलों से भरा हुआ है। ये आप देखिए। और मैं एक चीज आप लोगों को दिखाता हूँ, फल भी आ रहा है और ये आप देख सकते हो इसमें फूल भी बन रहा है और जो फूल है वो धीरे धीरे जो है फल में भी कन्वर्ट हो रहा है। ये आप देखिए, ये बहुत ही अच्छी वैरायटी होता है। ये आप देखिए, ये बहुत ही अच्छी वैरायटी होता है और इस वैरायटी को आप छत पे बहुत ही इजीली लगा सकते हो और बहुत ही आसानी से ये ग्रो कर जाता है और हर सीजन में ये फल देता है और ये बहुत ही टेस्टी भी होता है। इस प्लांट को अगर आप चाहो तो छत पे लगा सकते हो। ये छत पे लगाने के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। और ये आप देखिए, ये मेरे पास चीकू का प्लांट है। ये आप देखिए, ये देखिए, ये भी ऑल टाइम है, इसमें फल भी लगा हुआ है और अब देखिए इसमें फूल भी आ रहा है। तो अब देखिए बहुत ही अच्छी वैरायटी है। इस प्लांट को अगर आप चाहो तो छत पे लगा सकते हो। ये भी छत पे लगाने के लिए बहुत ही अच्छी प्लांट है। ये आप देखिए इसमें भी जो है फल लगा हुआ है। ये आप देखिए इसमें भी फल लगा हुआ है और अभी एक फल, तो ये आप देखिए इसको मैंने तोड़ लिया है, ये खाने के लायक हो चुका है, तो इसी की वजह से मैंने इसको तोड़ दिया है। तो इसी तरह का प्लांट आप चाहो तो छत पे लगा सकते हो, बहुत ही आसानी से ये फल देता है और हर सीजन देता है। ये छत पे लगाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स ये आप मेरा मैंगो का प्लांट देखिए, कितने सारे मैंगो इस पे आ रहा है, ये आप देखिए, ये देखिए। और प्लांट देखिए, ये तीन साल का प्लांट है, ये आप देखिए काफ़ी सारे मैंगो इस पे आ रहा है, ये देखिए। और प्लांट को मैं आपको दूर से दिखाता हूँ, ये देखिए कितनी सारे मैंगो इस पे आ रहा है, ये देखिए। तो इस तरह की वैरायटी जो है आप लोग चाहो तो छत पे लगा सकते हो। ये छत पे लगाने के लिए बहुत ही अच्छी वैरायटी है। और ये जो वैरायटी है ये आम्रपाली की वैरायटी है, बहुत ही टेस्टी मैंगो होता है आम्रपाली, लेकिन ये ऑल टाइम नहीं होता, एक ही बार फल आता है सीजन में, तो टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा होता है। इस प्लांट को अगर आप चाहो तो छत पे लगा सकते हो। फल आप देख सकते हो पॉट में लगा हुआ है और काफ़ी सारे फल इस पे आ रहा है, ये आप देखिए ऊपर की तरफ भी है और काफ़ी सारे जो फल है वो मैंने तोड़ भी लिया है, ये आप देखिए। तो इस प्लांट को अगर आप चाहो, ऐसी प्लांट को अगर आप चाहो तो छत पे लगा सकते हो। ये छत पे लगाने के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। तो फ्रेंड्स ये आप देखिए, ये मियाजाकी का प्लांट है, मियाजाकी मैंगो है। अभी मैं इसको खोल के आप लोगों को दिखाता हूँ, आप लोग देखिएगा। बहुत ही धीरे से मैं इसको खोलूँगा क्योंकि प्लांट जो है वो बहुत ही छोटा है, तो इतनी छोटी प्लांट पे हमें फल तो नहीं रखना चाहिए, लेकिन मैं देखना चाहता हूँ कि ये किस तरह का इसका कलर होता है। तो ये आप देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, ये है ओरिजिनल मियाजाकी। इसका कलर आप देखिए, ये हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल मियाजाकी है। इसका कलर आप देखिए कितना खूबसूरत लगता है, ये मैंगो कितना खूबसूरत लगता है। और अभी मैं वापस से इस पर जो बैग है वो लगा दूंगा, नहीं तो इसमें कीड़े जो है वो काट लेगा और हो सकता है इसकी वजह से फल होके ये गिर जाए। तो इसी की वजह से मैं ये जो कवर है ये वापस से लगा दूंगा। मैंने सिर्फ दिखाने के लिए इसको खोला था। इसका कलर आप देखिए कितना अच्छा कलर है, ये कलर देखिए कितना अच्छा कलर है। तो अभी मैं वापस से इसको लगा देता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये आप देखिए, ये 45 डेज़ के बाद का रिजल्ट है। कटिंग आप देखिए कितना बड़ा हो चुका है। ये आप देखिए, ये कटिंग है जो मैंने लगाया था, तो कितना बड़ा हो चुका है ये आप देखिए। और अभी कुछ ही दिन में इसमें से फल आना शुरू हो जाएगा, कुछ ही दिन में इसमें से फल आना शुरू हो जाएगा अगर हम इसको थोड़ा सा बड़ा पॉट में लगाएंगे। तो अभी कुछ दिन के लिए मैं ऐसे ही रहने दूंगा और उसके बाद मैं इसको बड़ा सा पॉट में लगाऊंगा। अगर मैंने इसको अभी निकाल के आप लोगों को दिखा दिया तो हो सकता है ये दोबारा ग्रो ना करे, इसी की वजह से मैंने इसका जो रूट है वो आपको निकाल के नहीं दिखाया। तो फिर भी मैं ऐसे ही आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप देखिए, इसका जो रूट है वो रूट आप देखिए कितने सारे रूट जो है उसका निकल गया है। ये आप देखिए कितने सारे रूट निकल गया है। तो इसी तरह से अगर आप चाहो तो blackberry की कटिंग बहुत ही आसानी से ग्रो कर सकते हो इसी टेक्निक से। ये अभी से अगर हम इसको लगाएंगे तो कुछ ही दिन में इसमें से फल आना शुरू हो जाएगा। तो बहुत ही इजी टू blackberry की कटिंग ग्रो होता है। तो रूट आप देखिए कितनी सारे रूट जो है वो निकल गया है। तो अभी मैं इसको वापस से लगा दूंगा। तो इसी टेक्निक से आप लगा सकते हो, बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स ये आप देखिए, ये मेरा ब्रुनाई किंग मैंगो है जो पेड़ से गिर गया है। तो मैंगो की शेप आप देखिए कितना खूबसूरत लगता है। ये काफ़ी बड़ा होता, ये ब्रुनाई किंग जो मैंगो होता है ये 5 केजी तक इसका जो वजन है वो चला जाता है। तो बहुत ही बड़ा मैंगो होता है, लेकिन ये जो पेड़ से ये गिर गया, ये आप देखिए यहाँ से ये गिर गया था। तो मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए रखा था। कितना खूबसूरत शेप है इसका, ये आप देखिए, ये ब्रुनाई किंग मैंगो है, ये आप देखिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।